पर्टिन्यूइंग कोईस्टन नमबर थर्टीफोर क्या टेह रहा था बई एक बैटरी लगाई हमने 12 वोल्ट की एक रेजिस्टर आरवन और रटू लगा हुआ है जिसका दोनों का वैल्यू क्या है तू ओम है बैटरी की वैल्यू 12 वोल्ट है और इंडक्टेंस की वैल्यू आपको क्या निकालना होता है आर एक्वेलेंट निकालना होता है आर एक्वेलेंट निकालने का क्या तरीका होता है जो इंडक्टर है उसको ओपन कर लो और जो बैटरी होता है उसको क्लोज कर लिया और इधर हमारा क्या चीज है आरवन रेजिस्टर है जो कि 2 ओम का है और यह क्यों हो गये तो ही इक्किоп छाने में उसकेकों ज़तेया नापनों को और धोकिकिव हूं रेक्विनिकल हो गया तो आप क्या कर सकते हो, टॉर्क निकाल सकते हो, टॉर्क कितना होता है, टॉर्क बोल रहाँ, टॉर्क बोल रहाँ, टॉर्क यानि यह निकाल सकते हो, टाइम कॉंस्टेंट निकाल सकते हो, तो चुकि टॉर्क कितना होता है, टॉर्क होता है, टॉर्क होता है, टॉर्क होता है अब देखो आपको पता है बिटा क्या पता है कि जब आपको इधर 12 वोल्ट है यहां पर कितना यह हो जाएगा यहां भी 12 वोल्ट हो जाएगा चुकि यह दोनों प्राइलल में है और यह रहां तो जब आपको आइड नॉट निकालना है न याद करो मैं ने बताए आपको आइनॉट कब होता है जब डिटेंट फाइनल मतलब टेंश कव इनिफिनिटी हो जाता है और उस कंडिशन में अपको लगर को क्या लिया करते थे बिटा है ल को लिया करते तेस्ट चर्कीट है np यह बात समझ में आ रही है एक्ट इपल्स टू इंफिनिटी यानि स्टीडी स्टीट हम ने पढ़ाता है तो इस प्रेट में क्या होता है वह इंड़क्टर शॉट हो जाता है कि शॉट हो जाता है थी एक टू ओम और इधर भी क्या चायेगा सिदा हुअ बार बैटरी कितना बार्च बुल्ट है यह दो स्टीरा ने है बार करसेंगे होस्प बद्त अप्रेसाल से यंदि यह वंगा वह हो गया 1 Ohm, तो therefore इसमें जो maximum current produced होगा, वह क्या हो जागा, बारा प्टा एक यानी 12 Ampere हो जाएगा, ठीक है बच्चे, therefore चुकि आपको पता है current का क्या relation होता है, I0 1-e to the power minus t by tau होता है, ठीक है, आरी बात समझ में, I equals to I0 e to the power minus t by tau होता है, तो हमने यह चीज़ निकाल लिया भई, तो देखो इसको रख देते है value, तो therefore, चलो equation बिलाते हैं, I equals to, I0 हमारे पास क्या आगया, 12 आगया, तो 12 into 1 minus e to the power minus t by tau, tau कितना आया था आपने पास, 0.2, क्या चाहिए था बिटा, 0.2, बट आपको चाहिए क्या, आपको क्या चाहिए, आपको current तो मिल गया, लेकिन आपको क्या चाहिए बच्छे, कि potential drop across L as a function of time, inductor में current हमें मिल गया, inductor में current मिल गया, अब हमें उसका voltage चाहिए, तो चुक्या आपको पता है बटा, कि EMN जो होता है, inductor में, वो क्या होता है, L di by dt होता है, होता है कि L di by dt, तो L आपके पास कितना है, L 400 mAh, इसको 0.4 लिख सकते है, 0.4 लिख सकते हैं, into di by dt, तो इसको integrate करना पड़ेगा, तो 12, 1 का क्या होगा, बटा, 0, minus e to the power minus t by tau, यानि 0.2 रहेगा, into क्या होता, minus 1 by 0.2, यह minus, यह minus plus होगया, तो बचा क्या, 0.4, 12, 0.2, e to the power minus t by 0.2, इसको ले जाओगे, 10, 2 से 5, तीक है, यह और यह cancel होगा, बटा, तू टूजा, 4, 12, टूजा, क्या होजा रहा है, 24 होजा रहा है, e to the power minus 5t, e to the power minus 5t, उसको बढ़े किया, मैंने, l di by dt, क्या गडबड़ वहा मुझसे, l di by dt, e mf चाहिए था, क्या चाहिए? हाँ, e mf चाहिए, potential drop across l, 400 by dt, to v by r, क्या गडबड़ किया, क्या गडबड़ किया, बच्चे, कि यहां पर, यहां से total current कितना लिकला, i equals to 12 ampere, यह क्या होगा, बटेगा, इधर जाएगा, 6 ampere, और इधर क्या जाएगा, 6 ampere, तो जो इंड़क्टर वाला ब्रांच था, यह आउटर ब्रांच, उसमें 6 ampere, उसमें जाएगा, तो उसमें फाइनली जो आपका जाएगा, यह क्या हो जाएगा, बच्चे, 6 हो जाएगा, तो 6 into 1 minus e to the power minus t by 0.2, एएसा हो जाएगा, तो यह आपका 6 आएगा, बच्चे, 6 यह भी क्या हो जाएगा, आपका, 6 हो जाएगा, तो देखधो, 6 2 जाएगा, 12, तो कौन सा आ रहा है आपका option number D, so the correct answer is option number B, correct answer is option number D, now see, 34 के बाद आपका क्या है, question number 35, the maximum current अच्छा, यह actually LC circuit का है, LC oscillation, ठीके बच्चे, यह हम जो AC circuit पढ़ रहे है, AC में आपका आने वाला topic है, LC, यह कई बार हम लोग इसको induction में भी पढ़ाते हैं, और कई बार हम लोग इसको इसमें भी बढ़ाते हैं, क्या बोलते हैं, AC में, तो हमने इसको AC के लिए ठोड़ रखा है, तो AC में हम लोग इसको पढ़ेंगे, उसके बाद अपको यह automatic बन जाएगा, understood, ठीके, वहाँ पर चल Q35 के लिए बोल रहा हूं, जिसमें क्या किया है, एक capacitor जो की fully charged है, ठीके, capacitor जो fully charged है, कितना से, capacitance कितना है, इसको 1.5μF, और कितने वोल्ट से charge किया है, 60 वोल्ट से, तो इसको इसको चार्ज कितना आ जाएगा, maximum, तो यह 1.5 into 60 करो इसको पंदरा चर्के 90μC, ऐसा इसको इसको माइक्रो कुलाम इस पर चार्ज आ जाएगा, उसके बाद इसके एकरोस हमने क्या लगा दिया, inductor लगा दिया, L लगा दिया, ठीके, तो L और C, दोनों चीज है इसमें, तो इस तरीके का circuit क्या कहलाता है, LC circuit कहलाता है, आगे चलकर के हम लोग पढ़ेंगे इसको, ठीके, त तो आपको बोलता है कि, the maximum current in this coil cell B, close to, ठीके, तो इसमें जो है, oscillation होता है, चार्ज इसके और इसके बीच में, energy इसके बीच में, oscillate करता है, तो जब भी oscillation की बात होगी, तो frequency की बात होगी, और वो frequency, angular frequency होती बटा, 1 by root, LC, ठीके, तो आपको L दिया हुआ है, यहना, L की value दिया है, कितनी, 15 milli henry, milli henry, और C का value दिया हुआ, दिखो, 1.5 macro phara, आप इसको यहाँ पर रखोगे, 1 by root, L होगे, आपके पास 15 into 10 raise to minus 3, और C होगे बीचा, 1.5 into 10 raise to minus 6, ठीके बीचा, तो यह दिखो, 15, इसके क्या बाहर आजाएगा, therefore, omega equals to L से बाहर आजाएगा, 1 by 15, और यह हो जाएगा, 6, 3, 9, और 1, 10 में से 10 raise to minus 5, ऐसा बाहर आजाएगा, omega की value, ठीके, तो मैंने क्या बोला बिटा, I naught equals to क्या होता है, Q naught into omega होता है, Q naught देखो, आपको यहाँ मिल चुका है, 90 micro, 10 raise to minus 6, और omega देखो कितना है, 15 into 10 raise to minus 5, तो minus 1 हो जाएगा, 15, 60 हो जाएगा, तो यह आएगा 0.6 ampere, 0.6 ampere, ठीके, यह हम लोग next topic पढ़ने वाले हैं, अपने alternating सर्कीत में, understood, so don't worry, 35, next is question number 38, next is question number 38, question number 38, a uniformly wound coil of self-inductance, L दिया हो है बच्चे, 1.2 into 10 raise to minus 4, and resistance 3 ohm, resistance क्या हो है, बच्चे, 3 ohm है, broken up into two identical coils, these coils are then connected parallelly across a 6 volt battery of negligible resistance, the time constant for the current in the circuit is, ठीके, तो self-inductance of a coil, resistance 3 ohm है, उसको two parts में बाढ़ दिया, तो बटा, चुकिए आपको पता है, L वराबर क्या होता था, mu naught into, mu naught into n square, solenoid का, है न, solenoid का self-inductance क्या होता था, mu naught into n square, into A into L, तो बच्चे, अगर मैं उसको काट भी दूँगा, तो number of turns per unit length थोड़ी change होगा, number of turns per unit length change नहीं होगा, ना तो area of cross section change होगा, ठीके, सिर्फ क्या change हो जाएगा, बटा, दोनों जो उसका part बनेगा, एक का L1 और दूसरा L2, दोनों equal to क्या हो जाएगा, L by 2, और जैसा क्या आपको पता है, बटा, R equals to क्या होता है, रो L by A, therefore R भी क्या होता है, directly proportional to length होता है, जब length आधी होगी, तो resistance भी क्या हो जाएगा, बिटा, आधा हो जाएगा, ठीके, तो R1 और R2 भी क्या हो जाएगा, आधा, आधा हो जाएगा, आधी बात समझगे, ठीके, अब बोलता है कि ऐसे situation में, यह जो दोनों टुकडे मिले हमें, यह जो दोनों पार्ट मिले, उसको parallely जोड दिया जात है, ठीके, इन दोनों को parallely जोड दिया जाता है, तो inductor और register, यह कितना है, L by 2, यह कितना है, R by 2, दूसरा वाला भी, L by 2 और R by 2, इनको parallely जोड दिया, इसके साथ जोड आ थाई, कहां गया, 6 वोल्ट बैटरी, इसको जोड दिया हमने 6 वोल्ट बैटरी से, ओके बच्चे, ठीके, हमें क्या निकालना है, the time constant for the current in the circuit is, time constant, तो बच्चे, आपको पता है, resistance भी, है न, resistance का भी combination, है न, एकी तरीके से होता है, और inductor का भी combination, एकी तरीके से होता है, तो L, दोनों क्या है, पर्लेल में हैं, पर्लेल में क्या हो जाएगा, ल भी आधा हो जाएगा, है न, L by 2 का आधा, क्या हो जाएगा, L by 2 का आधा, क्या हो जाएगा, और register का भी क्या हो जाएगा, R by 2, R by 2 अरआ हो, जाएगा, दो Erin by 4 वार आरवाए 4 है न, ये 6 वोल्ट थिके, तो टाο इकोल क्या होता है L by R होता है L by 4 by R by 4 तो यह देखो फिर से क्या आया L by R ही आया और L कितना है 1.2 into 10 raise to minus 4 और R कितना है 3 तो 0.4 0.4 into 10 raise to minus 4 कम सारा है 0.4 into 10 raise to minus 4 option number A ठीक है बच्चे option number A ओके नेक्स्ट नेक्स्ट है हमारे पास question number 39 question number 39 question number 39 question number 39 क्या बोल रहा है बच्चे कि इसमें basically आप इसको क्या कर लो दो पार्ट बना लो दो अलग अलग पार्ट एक जो है इधर battery EMF पैदा करेगा और इधर consume होगा अब आपको इधर का circuit दिख रहा है इस तरीके का ठीक है यह वाला circuit दिख रहा है तो आपको पता है बच्चे कि यह 3 यह 3 यह 3 और यह 3 और यह 3 और इधर क्या होगा आपको battery मिलेगा इनका EMF induced होगा EMF कितना induced होगा तो आपको पता है B into L into V आपको पता ही है EMF कितना induced होगा तो B कितना है बच्चे अपने पास B है 2 length कितना है 10 cm यह 0.1 और speed speed अपने को पता करना है तो यह कितना होगा 0.2 V यहतना EMF induced होगा और बोलता है कि इसमें करेंट कितना बह रहा है 1 milli ampere हारी बात समझ में कितना EMF current हो रहा है 1 milli ampere तो बच्चे यह देखो इसको दिख करके हमें लग रहा है कि यह क्या है इसको हटा दोगे तो क्या बचेगा देखो यह घट गया तो अब बचा क्या देखो यह 3 3 series में 6 हो गया यह 3 3 6 series में हो गया और यह 6 और 6 parallel में minus 3 e equal to कितना है 0.2 upon 3 ठीके 0.2 V therefore तो बच्चे V equals to क्या हो जाएगा 3 to 10 raise to minus 3 upon 0.2 इसको हटाएंगे बचा 10 होगा तो 3 by 2 हो गया 1.5 और यह हो गया 10 raise to minus 2 ठीके तो यह आया हमारे पास कुछ तो गड़बड हुआ कुछ गलती की मैंने जिरो पॉइंट 2 by 3 3 3 6 और 6 और 6 और 6 अच्छा एक चीज मैंने मिस किया यहां पर यह जो इस वाला पार्ट है इसका भी रेजिस्टेंस गिवन है इधर का एक वन ओम इधर का भी लेना है ठीके वन ओम लोंगा बिटा तो 3 और वो 1 क्या हो जाएगा 4 हो जाएगा तो यहां पर आपको 4 लेना पड़ेगा तो इस वीकम्स 4 तो 4 हो जाएगा तो पिटा यह हो जाएगा आपका 2 तो 2 इन्टू 10 दिस्टू माइनस 2 मीटर पर स्केंड तो आंसर है आपका B के लिए रमचे आरी बात समझ में यह जो इधर का फ्रेम था उसका भी 1 ओम था तो वो भी उसमें इंक्लूड हो जाएगा तो आंसर इस 2 इन्टू 10 दिस्टू माइनस 2 मीटर पर स्केंड यह हो जाएगा का कौंसा 39 नेक्स्ट है विटा 40 नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 40 तो पॉस्टन नंबर 40 तो यह आपका के सर्कुलर कोईल विटा क्रॉस सेक्ष्टनल एलिया और फॉर सेंटिमेटर स्क्वेर हास्टेंट टॉन्स एक कोईल है इस तरीके से इसमें कितने टर्न हैं 10 टर्न है और इसका एलिया कितना है 4 सेंटिमेटर स्क्वेर है इस टेंटर विट और यह अंदर में है एक सॉलेनॉइट के तो दोनों का एक्सीस क्या है सेम है सॉलेनॉइट का जो एंड है वो क्या है 15 टर्न्स पर सेंटिमेटर है अपने को एसाई में लेना है तो 15 बाए 10 तो माइनस 2 करना पड़ेगा है ना पर मीटर में लेना पड़ेगा तो यह हो जाए कि बटा 1500 टर्न्स पर मीटर ठीक है क्रॉस्टेक्शनल एरिया इसका है बाहर वाले का प्रॉस्टेक्शनल एरिया है 10 सेंटिमेटर स्कूर्र इसके अपने को निकालना है तो कैसे करोगे इसमें इसके लिए भी तो मान लो बच्चे कि इस सोलेनोइड में ठीक है इस सोलेनोइड में कितना करेंट जा रहा है आई करेंट जा रहा है जब i current जाएगा तो इसके वज़े से किसका फिल्ड बनेगा बिटा mu0 into n into i तो mu0 into n into i ये हो गया इसका फिल्ड हो गया किसका ये बड़े वाले का आरी बात समझ में अच्छा अब ये फिल्ड क्या करेगा इसमें flux बनाएगा तो flux क्या हो जाएगा बिटा b.a होता है तो b into b into a ठीक है a कौन सा वाले लूँगा बिटा small a बोल देता हूँ इसको तो अंदर वाले लेना पड़ेगा ठीक है तो b into a ये एक लूप में हुआ बिटा कितने लूप है n लूप है तो n b a कितना क्या हो जाएगा total flux हो जाएगा तो n कितना है बिटा 10 फिल्ट कौन सा वाला लूँगा ये वाला तो mu naught into small n कितना है देखो 15100 into i i मुझे पता नहीं तो ये हो गया आपका और a क्या था इसका area 4 cm2 4 cm2 क्या हो जाएगा 10 raise to minus 4 तो 1, 2, 3 पट गया बिटा तो बचा है क्या minus 1 तो 154 के 60 into 10 raise to minus 1 तो बचेगा क्या 6 ठीक है 6 into mu naught into i 6 into mu naught into i ये बचा बिटा अपना 5 ठीक है याद करो हमने क्या पढ़ा था 5 फोल्स को क्या होते बिटा m into i तो ये i और ये i cancel हो जाएगा m बड़ाबर क्या बचेगा 6 into mu naught आपको answer की सुप में दिया है तो 6 mu naught की value होते बचेगा 4 pi into 10 raise to minus 7 6 forza 24 pi into 10 raise to minus 7 ठीक है और pi की value लेलो 24 या बहतर लेवर 72 के आसपास आ रहा है ना हां तो ये आपका आ जाएगा ठीक है 72 approx into 10 raise to minus 7 अगर एक ये ले लिया तो 7.2 into 10 raise to minus 6 that is 7.2 micro henry ठीक है micro henry जो की approx में आ रहा है option number 1 के ठीक है ठीक है विचिस approximately equal to option number a understood ये बहुत ही आसान है वे simple अपने को अगर करता है तो we can do this okay now 40 40 के बाद 40 40 के बाद 42 next question is 42 42 question 42 देखो क्या दिया हुआ है आपको एक फ्रेम बनाया हुआ है और ये फ्रेम में एक ऐसा रोड लगा हुआ है जो नीचे जा रहा है constant velocity V से ठीक है बच्चे और यहां पर cross field है D a long conducting wire AH is moved over a conducting triangular wire of CDE with a constant velocity V in a uniform magnetic field directed into the plane of the paper resistance per unit length of each wire is rho then a constant clockwise ठीक है तो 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 जैसे जैसे ये नीचे आएगा बच्चे जैसे जैसे ये नीचे आएगा तो एरिया बढ़ेगा कि घटेगा area बढ़ेगा तो flux बढ़ेगा और flux बढ़ेगा तो इसमें current ऐसा induced होना चाहिए जो उस flux को घटाए तो वो flux कैसे घटा सकता है उसके print को अपूर्स करके तो इसका print क्या बनना चाहिए बाहर की तरफ तो इसमें current का direction क्या होना चाहिए anti clockwise तो ACW करेंट बहना चाहिए अब बोल रहा है कि anti clockwise में देखो कौन कौनस ऑप्शन है बीस तीर डीप तीनों anti clockwise में है अब increasing nature का बनना चाहिए या decreasing nature का बनना चाहिए अब यह सवाल उपता है तो बिटा आप देखोगे कि यह constant speed से नीचे जा रहा है तो area भी क्या होगा constant speed से पढ़ेगा है ना मिटा ठीक है तो EMF जो develop होगा वो भी एक constant nature का develop होगा और current जो induce होगा वो भी constant nature का develop होगा तो answer हो जाना चाहिए आपकर इसका option number D next is question number 43, next is question number 43, okay बच्चे, question number 43, okay यहाँ पर क्या है बई, two identical conducting rings यह इस तरिके का और यह दूसरा ठीक है यह दोनोरी यह इधर जा रहा है और दोनों के इसकी speed V है और यह इधर जा रहा है with speed V, ठीक है यह तो मानलो बच्चे यह point मैंने क्या बोला, O बोला, इस point को भी क्या बोल ला हूँ, O बोल रहा हूँ और इस point को क्या बोल रहा हूँ, A बोल रहा हूँ, और इस point को क्या बोल रहा हूँ, B बोल रहा हूँ, तो जैसा कि आपको पता आया थे ring अगर यह करे तो वह कैसे treat किया जाता है, like a rod है तो और direction कैसे निकाल हूँ, यह emotional EMF का case है, emotional EMF क्या होता थे, B into L into V होता था, ठीके magnetic field length B, length L, length कितना लोंगा बिटा, length कौन सा लिया करते थे हम लोग, यह वाला length लिया करते थे, कितना हो जाएगा, 2R हो जाएगा, 2R into V, 2BRV हो जाएगा, अचा, अब दूसरी चीज़ है, direction कैसे निकाला करते थे, यह field कि इदर है, इसमे, field बोल रहा है, horizontal conducting plane with the same constant magnetic field is present into the plane of paper, त इससे हम direction पता कर सकते हैं, अंदर की तरफ रख लिया, motion की तरफ रख लिया, तो यह किदर आया, तो यह वाला क्या होगा, high potential पर होगा, तो VO minus VA, यह आ गया, 2BRV, equation number 1, similarly इसमें करेंगे बच्चे, इसमें करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो, motion इस तरफ हो रहा है, field अंद देखो, उपर की तरफ आया, मतलब यह higher potential पर होगा, that means VB minus VO, ठीक है, VB minus VO, इस बार कितना हो जाएगा, 2BRV, equation number 2, आपको क्या चाहिए, मिटा, आपको चाहिए, VA minus BB चाहिए, आपको क्या चाहिए, दोनों top points का potential difference between the highest point of the two rings, यह और यह के बीच का potential difference चाहिए, VA minus BB चाहिए, इनको मैनस इनको कर लो, ठीक है, इनको मैनस इनको कर लो, तो equation 2 minus 1 करते है, तो VB minus VO, नाई, आप इसको कर लो, simply add कर लो, ठीक है, इनको add कर लो की तो यह higher, हो जाएगा, क्या बचेगा, VB minus VA, है ना, VB minus VA, एको इसको क्या हो जाएगा, बटा, 4BRV, ठीक है कितना हो जाएगा 4BRV कौन सा हो जा रहा है बिटा आप्शन नमबर C आ जा रहा है ठीक है कौन सा राज आ जा रहा है C आ जा रहा है ठीक है next question question number 44 next question is question number 44 let's see question number 44 क्या बोल रहा है बच्छे two concentric and coplanar coils having radii A and B तो एक अंदर में है और एक बाहर में है इसका A है इसका B है ठीक है बोला जा रहा है कि current in the outer coil is increased from 0 to I इसमें current जो है 0 से लेकरके I तक बढ़ाया जाता है 0 से लेकरके I तक increase किया जाता है then the total charge circulating the inner coil is और inner coil का resistance कितना है R है आपको क्या निकालना है total charge आपको जैसा कि पता है बोटर DQ equals to D5 by R होता है आज ही सिखे हुए है आज कई बार ये use हुआ DQ equals to D5 by R ठीके बच्चे अपने को DQ चाहिए तो उसके लिए क्या निकालना पड़े का D5 निकालना पड़े इसमें current I होता तो इसमें कितना फिल्ड बनता बटा D equals to a ring की वज़े से फिल्ड क्या होता था circular current carrying loop की वज़े से फिल्ड हो राकता था mu not i by 2R होता था ठीके तो इसका radius क्या है B है mu not i by 2B हो जाएगा ठीके तो flux क्या होता है फिल्ड इंटो एरिया mu not into i by 2B into इसका area क्या हो जाएगा पाई A square ठीके तो ये हो गया आपका flux तो इनिशली flux क्या होगा जब current 0 रहा होगा तो i 0 i 0 तो ये भी क्या हो जाएगा 0 तो 5 i is 0 तो 5 final क्या हो जाएगा पाई final जब current i हो जाएगा तो 5 final हो गया mu not i by a square by 2B ये final हो गया तो change क्या है this minus this is mu not i by a square by 2B into i तो ये कौन सा हो जा रहा है बिटा देखो mu not i a square by mu not i a square by 2RB mu not i r square mu not i a square by 2RB pi नहीं आया mu not i b by 2 pi r कुछ तो machine है mu not i a b a b तो नहीं होगा mu not i a square कुछ तो गड़बड़ है ठीके options आयर में भी गलत हो सकता है ठीके बच्चे तो एक बर्देख लेना इसको I think इसका क्या होना चाहिए first होना चाहिए pi missing है okay बच्चे ठीके तो आज का discussion समाप्त होता है क्या क्या थात्थ तो एक बच्चे रहा हुआ क्या थाँ